Aasan Pal में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करने वाले हैं बेल की। जी हाँ, जो आप स्क्रीन पर बेल देख रहे हैं, ये बेल एक तरह का फल होता है और भगवान भोलेनाथ को यह बहुत प्रिय होता है। भगवान भोलेनाथ को हम इसका फल भी अर्पित करते हैं, इसकी पत्तियाँ भी अर्पित करते हैं और यह पौधा आयुर्वेदिक दृष्टि से बहुत ही गुणों का खान होता है। इसीलिए इसे हम बहुत सारे रोगों को ठीक करने में इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आज हम बात करने वाले हैं धार्मिकता की। तो भगवान भोलेनाथ को यह हम जब बेल का फल अर्पित करते हैं, बेल की पत्ती अर्पित करते हैं, तो यह बहुत ही ज़्यादा पुण्य कार्य होता है। जातक की मनोवांछित इच्छाएँ पूरी होती हैं। और वहीं हम यदि धार्मिक ग्रंथों की बात करें तो शिव पुराण के अनुसार जो व्यक्ति, जो लोग घर में <clears throat> बेल का पौधा लगाते हैं या जिनके घरों में बेल का पेड़ होता है, तो वह घर, वह स्थान काशी तीर्थ के समान पावन हो जाता है। ऐसी धार्मिकता की मान्यता है शिव पुराण के अनुसार। हम अपने घरों में तुलसी लगाते हैं, केले का पौधा लगाते हैं और हम मनी प्लांट लगाते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो घर में शुभता प्रदान करती हैं, घर में पवित्रता बढ़ाती हैं, नकारात्मकता को दूर भगाती हैं। हमारे घर को, हमारे तन मन को, हमारे हृदय को, हमारे मन मस्तिष्क को यह तरोताज़ा रखती हैं और सकारात्मक ऊर्जा से भर देती हैं। उसी तरह से जो बेल का पौधा होता है वह भी सकारात्मक ऊर्जा से भरा हुआ होता है। ऐसा माना जाता है कि बेल के पौधे में, बेल के पेड़ में माँ लक्ष्मी का निवास होता है। ऐसी भी मान्यता है कि इसे घर के आगे लगाना चाहिए ताकि लक्ष्मी का निवास हमारे घर में हमेशा बना रहे। हर व्यक्ति कोई भी इच्छा पूरी करने के लिए उसे धन की आवश्यकता पड़ती है। यदि धन के मार्ग में यानी धन कमाने के में दिक्कत हो रही है या आप धन कमाते हैं तो वह आपका अनावश्यक रूप से खर्च हो जाता है या धन का संचय नहीं हो पाता है, धन से संबंधित कोई भी समस्या है तो इसे दूर करने के लिए घर के आगे आपको बेल का पौधा ज़रूर लगाना चाहिए। इससे बहुत सारे लाभ प्राप्त होते हैं। घर के बीचों बीच भी आप बेल का पौधा लगा सकते हैं, क्योंकि घर के बीचों बीच जो लोग भी बेल का पौधा लगाते हैं तो उस घर में कोई भी कला कलेश नहीं होता है, अचानक से कोई दुख नहीं आता है, कोई शोक नहीं होता है, घर में किसी भी तरह की अशांति का वातावरण नहीं रहता है। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए, आपसी प्रेम को बढ़ाने के लिए घर के आंगन में बेल का पौधा, यानी कि घर का जो बीचों बीच का आंगन है तो उस बीचों बीच वाले आंगन में बेल का पौधा घर में ज़रूर लगाना चाहिए। बेल की पत्ती जब भी आप तोड़ें तो आप कटी फटी या किसी भी तरह से खंडित ना तोड़ें। यह भगवान भोलेनाथ को बहुत प्रिय होती है, इसे अर्पित करना चाहिए और उसे उल्टी कर कर ही चढ़ाना चाहिए। जो भी लोग अपने जीवन में यश चाहते हैं, मान सम्मान चाहते हैं, कीर्ति चाहते हैं, वह अपना तेज बढ़ाना चाहते हैं, यश बढ़ाना चाहते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए उत्तर पश्चिम दिशा में बेल का पौधा लगाना चाहिए। बेल का पौधा जो सूखा हुआ फल होता है वह हवन में बहुत काम आता है, इसके बिना हवन पूरा नहीं होता है और वैसे भी इसके बहुत सारे आयुर्वेदिक फ़ायदे हैं। और ऐसा माना जाता है कि यदि कोई भी शव यात्रा जा रही है और अचानक से या किसी पेड़ के नीचे से संयोगवश, यानी कि बेल का पेड़ होना चाहिए, उसके नीचे से यदि निकल जाती है तो उसे उस व्यक्ति को, उस मृतक व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है। इतना ज़्यादा बेल के पौधे का पुण्य प्रताप बताया गया है। तो यह जानकारी आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइए। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।